दोस्तों आज के हम इस वीडियो में देखेंगे कि Matric Pass Scholarship 2024 के लिए किस प्रकार से आपको Online Apply करना है। तो अगर आप भी 2024 में मैट्रिक का एग्जाम पास किए हैं और 10,000 स्कॉलरशिप के लिए Online Apply करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे Like Share जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आप तक पहुँचती रहेगी। साथ ही हमारे व्हाट्सएप चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। हमारे व्हाट्सएप चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, क्योंकि जो भी छोटी बड़ी अपडेट आती है, जिस टॉपिक पर हम वीडियो नहीं बना पाते हैं उसकी जानकारी सबसे पहले हम अपने व्हाट्सएप चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाते हैं। तो चलिए बिना देरी किए आज के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको Matric Pass Scholarship 2024 के लिए ऑनलाइन आवेदन करने हेतु सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में गूगल ओपन करना है। उसके बाद सर्च बार में सर्च करना है Online Helps dot in. जैसे ही Online Helps dot in लिख करके सर्च करेंगे सबसे ऊपर में ही आपको इस प्रकार से Online Helps dot in के वेबसाइट का लिंक मिलेगा। आपको इसी वाले लिंक पर क्लिक करना है। जैसे ही इस वाले लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से Online Helps dot in का वेबसाइट ओपन होगा। इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिए हैं, वहां से भी आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे को स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा Matric Pass Scholarship 2024 online आवेदन का, आपको इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का एक न्यू पेज ओपन होगा। इस पेज का भी डायरेक्ट लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही दे दिए हैं, वहां से आप चाहे तो डायरेक्ट इस पेज पर भी आ सकते हैं। इस पेज पर आने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे Bihar Board Matric Pass Scholarship 2024 से जुड़ी सारी जानकारी को बता दिए हैं। तो यहाँ पर आकर के आप पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। सारा जानकारी प्राप्त करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे आने पर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा इम्पोर्टेंट लिंक का। उसके नीचे यहाँ पर आप देखेंगे तो एक ऑप्शन मिल रहा है direct link to online apply का। उसके सामने न्यू रजिस्ट्रेशन का जो ऑप्शन मिल रहा है आपको इसी न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने इसका कुछ दिशा निर्देश ओपन होगा, जिससे आपको अच्छे तरीके से पहले पढ़ लेना है। सभी गाइडलाइन को अच्छे तरीके से पढ़ने के बाद यहाँ पर आपको जो बॉक्स मिल रहा है इस सभी बॉक्स में चेकआउट कर लेना है। सभी बॉक्स में चेकआउट करने के बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद इस प्रकार का रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन होगा जिससे आपको फिलअप करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों को स्कूल कॉलेज का डिस्ट्रिक्ट नेम सेलेक्ट करना है, यानी कि जिस भी एरिया में आप लोगों का स्कूल कॉलेज पड़ता है वो किस डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है उसका जानकारी यहाँ पर आपको बताना होगा। डिस्ट्रिक्ट नेम सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर इंटर करना है।
रजिस्ट्रेशन नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको अपना नाम इंटर करना है, स्टूडेंट का नाम यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है, यहाँ पर फादर्स नेम इंटर करना है, यहाँ पर मदर्स नेम फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको टोटल ऑब्टेन्ड मार्क्स की जानकारी बताना है, यानी कि कुल कितना अंक आपको प्राप्त हुआ है वो यहाँ पर इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डिवीजन का ऑप्शन मिलेगा, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना डिवीजन सेलेक्ट करना है। डिवीजन सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको कैटेगरी का ऑप्शन मिलता है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से अपना कास्ट कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर इंटर करना है, मैरिड में नो ही सिलेक्ट रहने देना है। और दोस्तों यहाँ पर ये जो सारा डिटेल्स आपको फिलअप करना है, ये सभी डिटेल्स आपको अपने मार्कशीट के अकॉर्डिंग फिलअप करना है। अभी आप लोगों को मार्कशीट नहीं मिला हुआ है तो यहाँ पर आप अपने एडमिट कार्ड के अनुसार ही ये सारा डिटेल्स फिलअप कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे आइएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे आने के बाद अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको वेरीफाई विथ ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को डाल करके मोबाइल नंबर को वेरीफाई करना है। मोबाइल नंबर वेरीफाई होने के बाद यहाँ पर आपको अपना एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर इंटर करना है। उसके बाद वेरीफाई विथ ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, उसको डाल करके वेरीफाई करना है। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप लोगों को अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई कर लेना है। मोबाइल नंबर वेरीफाई करने के बाद यहाँ पर आपको अपना एक ईमेल आईडी इंटर करना है। उसके बाद वेरीफाई विथ ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पर वेरीफाई विथ ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके ईमेल आईडी पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को डाल करके आपको अपने ईमेल आईडी को वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद अब यहाँ पर इस प्रकार से आधार वेरिफिकेशन का डैशबोर्ड ओपन होगा, जहाँ पर आपको सबसे पहले अपना नाम इंटर करना है। उसके बाद जेंडर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है। और यहाँ पर जो आपका डिटेल्स है वो आधार कार्ड पे और आपका मार्कशीट पे दोनों सेम होना चाहिए। अगर यहाँ पर आपका कुछ भी डिटेल्स गलत है तो पहले आप उसको सुधार करवा लीजिए। अगर यहाँ पर आपका डिटेल्स गलत रहता है तो ऐसे में यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप की राशि नहीं मिल पाएगी, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। अब दोस्तों आधार नंबर को वेरीफाई करने के बाद नीचे में जो कैप्चा कोड दिया गया है सेम इसी कैप्चा कोड को इस वाले बॉक्स में इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर जो प्रीव्यू का ऑप्शन मिल रहा है इसी प्रीव्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही प्रीव्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने प्रीव्यू पेज ओपन होगा। तो अब यहाँ पर आपको सारे डिटेल्स को एक बार अच्छे तरीके से मिलान कर लेना है कि आपने जो भी डिटेल्स फिलअप किया है वो सारा डिटेल्स सही है। अगर यहाँ पर आपका सारा डिटेल्स सही है तो नीचे आना है, नीचे में मैट्रिक का मार्कशीट अपलोड करना है, यहाँ पर आपको आधार कार्ड अपलोड करना है और यहाँ पर आपको जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करना है वो सभी डॉक्यूमेंट पीडीएफ फाइल में अपलोड करना है और उसका जो साइज है वो चार सौ के से कम रखना है। अब यहाँ पर आपको आधार कार्ड जो अपलोड करना है उसका फ्रंट साइड और बैक साइड दोनों को एक साथ स्कैन करना है। उसके बाद इसका पीडीएफ बना करके अपलोड करना है। साथ ही आपको जो मार्कशीट अपलोड करना है, अभी आप लोगों को ओरिजिनल मार्कशीट नहीं मिला हुआ है तो ऐसे में यहाँ पर आप इंटरनेट से डाउनलोड करके अपना मार्कशीट लगा सकते हैं। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद यहाँ पर जो नीचे में रजिस्टर हेयर का ऑप्शन मिल रहा है, आपको इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा, जिसके बाद आपको एक रिसीविंग मिल जाएगा जिसे आपको प्रिंट करके सुरक्षित रख लेना है। रिसीविंग प्रिंट करने के लिए यहाँ पर आपको नीचे को स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको इस प्रकार से प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा। आपको इसी प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना रिसीविंग प्रिंट करके सुरक्षित रख लेना है। तो इस प्रकार से आप बड़े आसानी के साथ Bihar board matric pass scholarship के लिए Online Apply कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के हम इस वीडियो में Matric Pass Scholarship 2024 के लिए Online Apply करने का complete process step by step बताए हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और इसी तरह के अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही हमारे व्हाट्सअप चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। हमारे व्हाट्सअप चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।